चलो देखो, लास्ट क्लास में जहाँ छोड़ा था उससे आगे आज थर्ड क्लास है और लास्ट क्लास है मिक्सचर एलिगेशन की। इसके बाद नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चार पांच क्वेश्चन ही है, एलिगेशन यूज करेंगे आज प्रॉपरली, ये है मेन चीज़। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, एक कंटेनर में मिल्क और वाटर का रेशियो है, कंटेनर ये तो लैंड का है, अर्थ है अर्थ, ये हमारी पृथ्वी, नहीं इसको रहने दो, रहने दो, नहीं ठीक है वो, ये अर्थ है और अर्थ पर दो हेमिस्फीयर होते हैं, दो गोलार्ध होते हैं ना, कौन कौन से, नॉर्थ और साउथ। उसमें कहा कि पूरे अर्थ पर लैंड और वाटर का रेशियो है वन is to to, पूरी धरती पर लैंड और वाटर, भूमि और पानी का एक अनुपात दो है पूरे पर, इतना अगर भूमि है तो इतना पानी है। और उसने कहा कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पर, नॉर्दर्न कौन सा होता है, ऊपर वाला नीचे वाला, इतना तो पता ही चल गया होगा, इस पर है लैंड और वाटर का रेशियो टू is to, और इस पूरी पृथ्वी पर है वन is to land और वाटर का रेशियो। यहां बता दो कि लैंड और वाटर का रेशियो क्या आएगा। क्वेश्चन समझ में आ गया क्या है भाई? पूरी पृथ्वी पर यह बता दिया, धरती और पानी का, भूमि और पानी का अनुपात एक अनुपात दो है। उत्तरी गोलार्ध में अनुपात है दो अनुपात तीन, दक्षिणी में बताना आपको ये काम करना। हमने पहली क्लास से मिक्सचर एलिगेशन में ये पढ़ा था। हम क्या करते हैं देखो, मैंने लिखा पहले अर्थ का, ई फॉर अर्थ है पृथ्वी, तो अर्थ पर लैंड और वाटर का रेशियो है one is to two, northern hemisphere पर है टू is to three. पूरी पर बताना है, पहले हम इनको बराबर ले लेते हैं, इसका कितना आया सम और इसका पहले बराबर कर रहा हूं, क्यों कर रहा हूं इसको एक्सप्लेन करता हूं अभी। इन दोनों को बराबर करना है तो इनका एलसीएम कितना आ गया, तीन और पांच का पंद्रह, इसको कितने से, तो ये भी, ये भी, ये तीन और तीन। मैं एक्सप्लेन करूंगा अभी क्यों करा ऐसा। यह five is to six is to बराबर हो गया। मैंने बराबर इसलिए करा, मुझे पता है अर्थ इक्वल दो पार्ट में डिवाइड है, नॉर्दर्न और साउथ, और मैं अगर अर्थ को लूं, पृथ्वी को, तो नॉर्थ का डबल होगी नहीं होगी, डबल होगी। और मैंने पिछली क्लास में ये सिखाया आपको कि मुझे ये वाला इससे डबल करना है। मान लो ये डायरेक्ट इसके डबल करते तो डायरेक्ट डबल करने में तकलीफ होती, पहले क्या कर लो उसको बराबर। अब मेरे को डबल करना है, इसको एक रखना है, इसको दो रखना है, तो इसको कितने से गुना कर दो, दो से मल्टीप्लाई कर दो। भाई पूरी पृथ्वी उत्तरी गोलार्ध का डबल होगी, सही है। तो आपको क्या करना है, इस वाले रेशियो को इससे डबल लेके आना है जो उसका। तो पहले क्या करो, दोनों को बराबर, और फिर डबल, जिसको डबल करना है उसको दो से कर दो। अगर मैं कहता इसका रेशियो बनाना दो रेशियो तीन, तो इसको दो से मल्टीप्लाई करता और इसको इक्वल करने के बाद जिस भी रेशियो में चाहोगे उसमें बदल सकते हो। और मुझे पता है अर्थ जो पृथ्वी होती है वो पूरे बराबर दो भागों में है, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर साउदर्न के बराबर होगा, पर पूरी पृथ्वी नॉर्दर्न का क्या होगा, डबल। तो मैंने यहां लिखा इसको टेन और, और ये क्या है मेरा नॉर्दर्न। अगर पूरे अर्थ में से नॉर्दर्न हटाऊंगा तो कौन सा बच जाएगा, तो ये माइनस कर देते हैं फोर रेशियो। बात समझ में आई क्या हुआ? अच्छा, कुछ बार मैथ कुछ ऐसे होता है, मैथ के कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आ जाते हैं जिसमें थोड़ी सी कॉमन सेंस लगानी पड़ती है। अब किसी को ये नॉर्दर्न साउदर्न हेमिस्फीयर का कॉन्सेप्ट नहीं पता तो उससे ये सोल्व भी नहीं होगा। ये पता लगाना जरूरी था कि अर्थ उसका डबल होती है, पूरा दो गोलार्ध में बटी हुई है। ज्योग्राफी थोड़ी बहुत तो पता होगा, है ना। ठीक है, अगला सेम तुम्हारे लिए करो। बहुत नींद आई हुई तेरे को। तेरा क्या नाम है? ये ये हाँ, क्यों सो रहा है? कर दो, सोल्व करो फटाफट। फाइव रेशियो फोर सही है। आपको रेशियो दिया था नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और अर्थ में। अर्थ में था लैंड और वाटर का ratio four is to five. Time से आया करो भाई। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रेशियो था वन is to to. अब मुझे पता है इन दोनों को पहले बराबर करें क्योंकि इनका ratio two is to one होना चाहिए, अर्थ उससे डबल है। तो बराबर ये नौ हुआ और ये हुआ। अब इनको बराबर करने के लिए कितना हो गया, इसको Four is to five, three is to. अब अर्थ नॉर्दर्न का डबल होगी तो इसको कितने से, बात समझ में आ रही है ना क्यों हो रहा है ऐसा? और अर्थ में से नॉर्दर्न माइनस करोगे तो ये साउदर्न हेमिस्फीयर आ जाएगा, दक्षिणी गोलार्ध। सही है, ठीक है। तू क्यों आ रहा, तेरे को पता चला क्या हुआ? क्या पता चला बताना। <laughs> कह रहा नॉर्दर्न और साउदर्न वाला क्वेश्चन कराया है। सही, अच्छी बात, आज्ञाकारी बच्चा है, जो गुरुजी बोलते सब ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन चेंज हो गया है। एक कंटेनर में मिल्क और वाटर का ratio one is to two, दूसरे में फोर is to one. कह रहा है किस रेशियो में मिक्स करें। देखो दो कंटेनर हैं, एक में वन इज टू टू, दूसरे में फोर इज टू वन। इन दोनों को तीसरे में किस रेशियो में मिलाएँ कि रेशियो क्या हो जाए वन इज टू। रेशियो का मतलब है इसमें से मैं कितना लीटर लूँ और इसमें से कितना लीटर तीसरे में मिलाऊं ताकि मिल्क और वाटर का ratio one is to one हो जाए। मिक्स एलिगेशन हम तीसरी क्लास पढ़ रहे हैं तो क्वेश्चंस तो हम मिक्स एलिगेशन के ही कर रहे हैं, पर ये मिक्स वाला नहीं करा था। एक मैं समझाता हूँ, अगला तुम करना। मैंने ये चीज़ पहले ही बताई है, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए कि इन दो चीज़ों को लेकर ये नेट रिजल्ट लाना है, दो चीज़ों को यूज़ करना है और नेट रिजल्ट ये आना चाहिए, तो हम एलिगेशन यूज़ करते हैं। ये पहले भी हम टाइम एंड वर्क में, टाइम एंड डिस्टेंस में, प्रॉफिट लॉस में, सी आई में, एस आई में, सब में यूज़ कर चुके हैं। अब फिर आ गया। देखो एक कंटेनर में मिल्क और वाटर का रेशियो है वन इज टू टू, दूसरे में है फोर इज टू वन, और दोनों को मिक्स करना है और ये रेशियो आ जाना चाहिए वन इज टू वन, ऐसा होना चाहिए। तो मुझे पता है मैं इसमें कोई भी एक चीज़ ले लेना जो आपका मन करे, मिल्क लो या वाटर, पर जो लो तीनों का सेम लेना। अगर पहले का मिल्क लिया तो दूसरे का भी मिल्क और तीसरे का भी मिल्क लेना। इसमें मिल्क होगा वन इज टू थ्री होगा ना, ये मिल्क है और ये वाटर है। कैसे लिखा मैंने भाई, टोटल देखो इसमें मिल्क था एक, वाटर था दो, मिल्क कितना है एक, टोटल कितने में से एक है, तीन में से एक है। अब यहां पर मिल्क लिखूं तो ये कितना है, टोटल कितने में से, दोनों का सम पांच है, और आपको लेके कितना आना है मिल्क, तो इसको यहां रख लेते हैं। सही है। ये क्रॉस में माइनस करते थे और मैंने ये बात बताई भी थी, ये वैल्यू हमेशा एक से बड़ी और एक से छोटी होगी। अगर ये दोनों से बड़ी या दोनों से छोटी होगी तो ये बात पक्की है कि कहीं ना कहीं या आप कहीं गड़बड़ कर रहे हो।
एक चीज का स्विच ऑफ था, फिर ये चल कैसे रहा था? रिकॉर्ड नहीं हुआ होगा तो आज ये क्लास नहीं मिलेगी तुम्हें, लाइव ही है। तो ये बात बताओ, एक के तीन हिस्से करोगे वो बड़ा आएगा, एक के दो हिस्से करोगे वो बड़ा आएगा, तीन वाला छोटा आएगा। तो वन बाई टू माइनस और four by five minus ten LCM आया, आठ माइनस पाँच तीन बटा छः एलसीएम आया, या एक बटा क्रॉस मल्टीप्लाई अठारह रेशियो नौ रेशियो। अगर आप इस कंटेनर में से नौ लीटर ले लो, इसमें से पाँच ले लो, दोनों को तीसरे में मिला दो, रेशियो क्या आ जाएगा वन इज टू। ये क्वेश्चन पढ़ चुके हो आप लोग, नहीं पढ़ा? अरे ये वाला कि दो कंटेनर है, इनमें मिल्क और वाटर का रेशियो ये है, और इसमें से नाइन रेशियो फाइव में तीसरे में ऐड करा तो क्या आएगा? पढ़ा था ऐसा? मैं क्वेश्चन एक दोबारा से एक्सप्लेन करता हूँ। एक कंटेनर में मिल्क और वाटर का रेशियो क्या था? वन इज टू टू। दूसरे में मिल्क और वाटर का ratio four is to one. इनको नाइन रेशियो फाइव में ऐड करा गया तो मिक्सचर में रेशियो क्या आएगा? ऐसा कुछ पढ़ा था? अरे दूसरा क्वेश्चन कराया था जब मिक्सचर एलिगेशन शुरू करा कि दो कंटेनर हैं, उनमें मिल्क और वाटर का रेशियो ये है, उन दोनों को नाइन रेशियो फाइव में मिक्स करा गया तो तीसरे कंटेनर में रेशियो क्या आएगा? पहले हम इनको बराबर करते थे, फिर एक को नौ से मल्टीप्लाई, एक को पाँच से, और फिर ऐड कर देते थे, नहीं कराया? फिर मना क्यों कर रहा था? मोटे लेट आया था, वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं देखी? डेली टारगेट में लिख के भेजते हैं आज ये रिकॉर्डिंग, ये पीडीएफ, ये क्वेश्चन, वो भी नहीं करे। आज से आना मत अगली क्लास से, यहाँ पर मारूँगा बहुत वरना। भाई जो तुम छूट गया उसको वीडियो में देख लो, फ्री में अवेलेबल हो रही है। हैं? सिंपल फिर से हो क्यों नहीं रहा? और वो संडे के टेस्ट में पूछूँगा कितना सिंपल है। मेहनत करोगे तो सारा ही मैथ सिंपल है। चलो अगला आप लोग करो, सेम क्वेश्चन है। कोई भी ले लो, चाहे दोनों का मिल्क ले लो या वाटर ले लो, जो लो तीनों में सेम लेना है।
आया कुछ गलत आ रहा है क्या? थर्टी पैंतीस उन्नीस आया ही नहीं, क्यों भाई? पहले में रेशियो है मिल्क और वाटर का टू is to three, board पर देख लो। अगले में मिल्क और वाटर का रेशियो है फोर इज टू, और आपको मिल्क और वाटर का रेशियो लेके आना है वन इज टू। तो यहाँ मिल्क ले लेता हूँ मैं, मिल्क ले लेते हैं two by five, four by और वन बाई, सही है। इसमें से इसको माइनस करो, इसमें से इसको माइनस करो, तो two by five minus one by three, four by nineteen minus one by fifteen LCM आया, six minus five, one by fifteen आ गया यहाँ से, फिफ्टी सेवन आया। मैं क्या पता नहीं कोई कुछ बोल रहा है, उन्नीस गलत है फिर, ये तो दोनों से छोटा हो गया ना। इसको रेशियो को चेंज कर लो, अरे रुको जाना, चार बटे सात कर दो, और चार बटे सात के लिए इसको फोर रेशियो थ्री कर दो, बड़ा एक से ये। अच्छा ठीक है, ठीक है भाई, सॉरी, ये बड़ा था ना एक से, फिफ्टीन ही रखो। ये तीन एक से बड़ा है, एक से छोटा है, तो ये इससे बड़ा है ना, इससे छोटा है तो इससे बड़ा है। ये नेगेटिव में आ गया तो माइनस सात बटे सत्तावन आया ना, ठीक है, नेगेटिव नहीं लगा। ये तीन इससे एक इससे छोटा है तो उससे क्या होना चाहिए, बड़ा। इसको दोबारा लिख के दिखा देता हूं मैं। ये लिखोगे one by three minus nineteen, ऊपर भी फिफ्टीन लिख दिया था, ये नाइनटीन है, नाइनटीन, फिफ्टी सेवन, उन्नीस माइनस सात बटे यही आया था, वन हंड्रेड फाइव रेशियो आया था किसी का, दो का, सही है। ये वैल्यू एक से बड़ी और एक से छोटी होगी, अगर ये इससे छोटी है तो इससे क्या होगी, बड़ी, ठीक है, हो जाएगा, कोई दिक्कत है? चलो अगले पर। हाँ काट लो, वो तो सिंप्लीफाई फॉर्म में जैसा मिलेगा, तीन से कट रहा है, तीन से कैंसिल हो गया, कोई बात नहीं, पेपर में जैसा गिवन हो वैसे कर लेना, कैंसिल फॉर्म मिलती है। देखो अगला क्वेश्चन, मैं जितने भी कराऊँगा ये चार पांच क्वेश्चन जितने भी सारे एलिगेशन के कराऊँगा। मिक्सचर का पार्ट कर दिया था हमने, मिक्सचर का एक टाइप हमने एलिगेशन से सोल्व करा है पिछले वाला। एक कमरे में कुछ गाय और मुर्गियां हैं, ऐसा आ जाता है पेपर में। कुल जो सिर हैं, हेड सौ हैं और लेग्स कितने हैं, दो सौ। ये पूछा है कितने गाय और कितनी मुर्गियां हैं। क्वेश्चन समझ में आया? एक कमरे में गाय मुर्गियां बंद कर दी, उसमें ये बता दिया टोटल हेड हैं सौ और लेग्स हैं टू एट्टी। थोड़ी जनरल नॉलेज आनी चाहिए इसके लिए, सबका एक ही सिर होता है। हाँ ये पता नहीं होगा तो होगा ही नहीं। एक सिर का मतलब टोटल एनिमल कितने हैं, सौ हैं, ये टोटल मिलाकर सौ हैं। अब गाय के कितने पैर होते हैं और मुर्गी के कई बार एक भी होता कट जाता, वो वैसा वाला काउंट नहीं करना है, आपको प्रॉपर लेके चलना है, ज़्यादा दिमाग मत लगाना। तो यहाँ पर काउस और हैंस, आपको ये बात पता चल चुकी है टोटल सौ थे ये, सही है। यहाँ पर क्या दे रखा है, देखो हेड तो सबका सेम ही होगा, एक ही होगा, मतलब हेड से तो मैं पता ही नहीं लगा पाऊंगा काउंटिंग में क्या है क्या नहीं है, हेड तो सबका एक होता है, पर क्या चीज़ डिफ्रेंशिएट करते हैं इनको, पैर भाई अलग अलग ही होते हैं, एक के चार एक के दो हैं। सौ एनिमल थे टोटल, सौ हेड थे, मान लिया सौ, सौ की सौ गाय होती तो कितने पैर होते, सौ की सौ मुर्गियां होती तो, और पैर लेके कितने आने हैं। भाई ये दो चीजें यूज करके नेट रिजल्ट ये लाना है। कर दो, चार सौ में से दो सौ अस्सी गया तो एक सौ, और दो सौ अस्सी में से दो सौ गया तो, सही है बात। हम एलिगेशन हमेशा ऐसा पढ़ा ना, मान लो सारा डिस्टेंस कार से चलता मान लो सारा डिस्टेंस ट्रेन से चलता, फिर नेट बीच में डिस्टेंस रख लेते। मान लो सारे खाली करने वाले पाइप होते, मान लो सारे भरने वाले पाइप होते नेट बीच में, मान लो सारे पैसे में ये चीज़ खरीदी होती, मान लो सारे पैसे में ये, हम हर बार एलिगेशन ऐसे यूज करते हैं। तो यहाँ भी मान लिया सौ के सौ ऐड थे, सौ ऐड मतलब सौ एनिमल थे, सौ के सौ अगर का गाय होती तो कितने पैर हो जाते, सौ की सौ मुर्गियां होती तो पैर, और लाने कितने दो सौ। अब ये टोटल एनिमल कितने बन गए भाई, अस्सी अगर गाय हैं तो एक सौ बीस मुर्गियां हैं, एनिमल कितने बन गए, लाने कितने एनिमल हैं, हाफ है ना, तो आपके एनिमल भी क्या हो जाएंगे चालीस, और ये एक्स वगैरह से भी हो जाते हैं सारे, कहोगे मैं करा दूंगा, एक्स की इक्वेशन बना दूंगा। तो आपसे पूछे गाय कितनी है तो आप बोलोगे चालीस, मुर्गियां कितनी है साठ। एक्स से बता देता हूं, देखो एक्स से अगर करना चाहो, मैंने मान लिया काओ, ये हिंदी में तो नहीं लिखना है गाय, हिंदी मीडियम वाले, एक्स है तो हैन कितनी बचेंगी, सौ माइनस टोटल तो सौ ही थे। अगर गाय एक्स है तो मुर्गियां सौ में से एक्स हटके वो बचेंगी। अब एक्स गाय, एक गाय के कितने पैर, टोटल पैर आगे, प्लस ये हैन और एक हैन के कितने पैर, और सबके पैर जुड़कर कितने होने चाहिए, सही है बोलो। तो ये आया चार एक्स प्लस दो सौ माइनस दो एक्स बराबर है दो सौ। ये दो सौ उधर जाके माइनस हो जाएगा और इस चार में से दो हटेगा तो कितना बचेगा, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई। <coughs> तो मुझे कोई भी क्वेश्चन बोलोगे मैं एक्स से करा दूंगा, ठीक है ना। तुम्हें लगता हूँ हमें ये एक्स से बता दो, एक्स से बता देंगे, और वैसे तो वैसे समझ में आ रहा है। चलो अगला तुम्हारे लिए कर दो। गिनो भाई कितनी मुर्गियां कितनी गाय।
पैंतीस रेशियो बारह। सही काउंटिंग कर दी, अच्छे से कर दी। गाय मुर्गियों को मैनेज कर देते हो आप। एडवांस मैथ भी शुरू कर देते हैं अब नेक्स्ट वीक से। कर दे या थोड़ा और एक दो वीक बाद। अच्छा इंग्लिश की क्लास भी शुरू कर रहे हैं आज से ही, करवा दूं? सब साइलेंट। चलो क्लास के बाद डिस्कस करते हैं इस पर। आया भाई? किससे कराऊं? एक मेथड से कराऊंगा, एक्स से या डिटेल उससे, without X? Without X. Total head सौ है, सौ सिर हैं, सौ सिर हैं तो मतलब टोटल एनिमल कितने हैं? फोर्टी सेवन है सिर, तो फोर्टी सेवन एनिमल है। काउ, अगर सारी की सारी गाय होती तो सैंतालीस की चार से मल्टीप्लाई हो जाती, पैर कितने निकलते? वन, सैंतालीस चौके एक सौ अट्ठासी। अगर सारी गाय होती तो एक सौ अट्ठासी पैर होते, सारी मुर्गियां होती तो नाइन्टी फोर। और हैं कितने? इसमें से इसको माइनस करा और यहाँ पर सत्तर, तो रेशियो ये जब सम करोगे तो इसका कितना आया? चौरानवे। और आपके पास एनिमल कितने हैं? हाफ है, तो काउ पूछे या हैन पूछे वो भी क्या हो जाएगा? हाफ हो जाएगा। बोलो, मैं एलिगेशन करा रहा हूँ, एलिगेशन से ही करेंगे चीज़ें अभी जो करनी है। और ये कोई चैप्टर चुप्टर नहीं है, एलिगेशन कोई चैप्टर नहीं है, मिक्सचर तो मान सकते हो, एलिगेशन एक मेथड है। आप देख रहे हो ना हर जगह अलग अलग यूज हो रहा है, कभी फ्यूचर में कोई ऐसा और क्वेश्चन आ जाए वहां भी यूज कर सकते हो आप इसको। अगला क्वेश्चन, एक एग्जाम है दो सौ क्वेश्चन का जैसे तुम्हारा होता है। एग्जाम में अगर आप एक क्वेश्चन को सही करोगे तो चार नंबर मिलेंगे, और अगर क्वेश्चन गलत हुआ तो माइनस एक पॉइंट टू फाइव का ही हो गया। किसी ने दो सौ के दो सौ अटेम्प्ट करे क्वेश्चन और नंबर लेके आया एक सौ बीस, ये माइनस वन मार्क है। तो उसने पूछा कितने क्वेश्चन सही करे और कितने गलत करे, आपसे ये पूछा गया। अब फिर वही बात है, यहां एक ही चीज अलग करती इनको, सही क्वेश्चन और गलत क्वेश्चन। टोटल क्वेश्चन तो दो सौ ही है। मैं आर फॉर राइट ले लेता हूं सही और डब्ल्यू फॉर रॉन्ग यानी गलत। ये सही और ये गलत। मान लो 200 के 200 क्वेश्चन ठीक कर देता, ऐसा ही करते हैं ना हम। अगर वो 200 के 200 क्वेश्चन ठीक करता तो उसको कितने नंबर मिलने चाहिए थे? 800। और अगर वो 200 के 200 गलत करता तो माइनस 200। साइन लिखना जरूरी है साथ में, साइन नहीं लिखोगे तो सभी गड़बड़ हो जाएगा। और उसको मिले कितने नंबर? 120। ये बीच में रखेंगे, फिर माइनस कर दो। 800 में से 120 गया, 600। अब बताओ 120 में से माइनस हुआ, माइनस का माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस। अब टोटल जोड़ो ये, अगर 1000 क्वेश्चन होते, कितने होते? 1000, तो ये करता 320 सही और 680 गलत। क्वेश्चन कितने हैं? 200 हैं। कितना है? एक बटा पाँच। तो ये भी क्या हो जाएंगे? हो जाएगा। एलिगेशन समझ में आ रहा है क्या है? कहीं भी यूज हो सकता है। आपसे ऐसा बोले कुछ चीज़ें ये हैं, कुछ चीज़ें ये हैं और नेट रिजल्ट ये है, ये बता दो क्या है, इनका रेशियो बताओ, तो आप एलिगेशन यूज करोगे वहाँ पर। एक्स से बताऊं, बताना है, सही है। तो अगला क्वेश्चन आप लोग करो, सेम क्वेश्चन है। बस इस बार 75 नंबर मिले हैं इसको। क्वेश्चन सेम रखा, मार्क्स सिर्फ 75 लेके आया है। तो इसने पूछा कितने सही और कितने गलत बता दो।
पचपन सही एक सौ पैंतालीस
सही है, हो गया। ये चैप्टर आसान थे, मिक्सचर। टफ कौन सा था? सीआई। अच्छा दोबारा पढ़ाऊंगा सीआई को, एक बार ये फिनिश करा के दो वीक बाद सीआई फिर करा देंगे।
अच्छा, मेरे जीवन का मैंने जहाँ भी कभी डेमो दिया है पहला मैं सीआई से देता हूँ, और मेरे को सबसे आसान चैप्टर लगता है सीआई, अगर बच्चों को समझ में आए तो, कि सीआई सबसे आसान चीज़ है। और इसलिए मैं हमेशा कहीं भी अर्थमेटिक पढ़ाऊँगा टाइम एंड वर्क या सीआई से, कभी कहीं भी पढ़ाऊँगा तो ये दो चैप्टर। मैं कभी ratio proportion average mixture alligation शुरू नहीं करता। वैसे बच्चे इससे ज़्यादा खुश हुए, मज़ा आ जाए उनको, एक क्वेश्चन करे और एक आ जाए, पर मैंने कभी मज़ा नहीं दिया, नहीं आ रहा तो नहीं आ रहा। राइट और रॉन्ग था, राइट और रॉन्ग। 200 के 200 क्वेश्चन अगर ठीक होते तो कितना आते, और 200 के 200 गलत होते तो आए कितने? इसमें से इसको माइनस करा 725, और इसमें से इसको करा, रेशियो क्या आया 1000। वैसे ही 1000 से ही करोगे, 1000 क्वेश्चन होते तो ये सही है गलत है, क्वेश्चन कितने, ये इसका तो ये भी हो जाएगा। क्लियर है? चलो एलिगेशन का इतना ही पार्ट, एक दूसरा <clears throat> देखते हैं इसको यहीं पर। अब आप मिक्सचर एलिगेशन अपना डिटेल सोल्व करना, ना आए मेरे से पूछ लेना, ठीक है, इतना ही।